हेलो दोस्तों, TV10Channel पर आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम भारत के कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के बारे में जानेंगे, पर उससे पहले आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को दबा दे ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। चंद्रमा पर पानी भारत द्वारा खोजा गया, ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट है, अंतरिक्ष से जुड़ा हुआ है। सितंबर 2009 में भारत के ISRO चंद्रयान 1 ने अपने मून मिनरलॉजी मैपर का उपयोग करते हुए पहली बार चंद्रमा पर पानी होने का पता लगाया था। ये एक दुनिया के लिए बहुत ही बड़ी उपलब्धि थी। दूसरा अट्रैक्शन है कुंभ मेला। दोस्तों 2011 का जो कुंभ मेला हुआ था उसके अंदर साढ़े सात करोड़ से अधिक तीर्थयात्रियों ने एक साथ एक ही जगह पर जमावड़ा किया था। ये एक विश्व की सबसे आश्चर्यकारक घटना हुई थी और इतनी ज्यादा भीड़ एकत्रित हुई थी जिसे अंतरिक्ष से भी देखा जा सकता था। तो ये एक भारत का बहुत बड़ा कुंभ मेला जो है वो एक फैक्ट है। और इस साल का कुंभ मेला उसमें करीब उनसे भी ज्यादा 15 करोड़ लोगों की आने की संभावना है। कुंभ मेला 2019। दोस्तों आपको मैं बता दूं कि शैम्पू की शोध भी भारत में हुई। शैम्पू करना एक भारतीय आदत थी। शैम्पू का आविष्कार भारत में किया गया था, जिससे एक तरल पदार्थ के अंदर जड़ी बूटियों का उपयोग करके माथे पे लगाते थे, जिसको शैम्पू संस्कृत का एक शब्द है चंपू, उससे लिया गया है, जिसका अर्थ होता है मालिश करना। धीरे धीरे उसमें बदलाव होते गए और आज का जो शैम्पू है वो हमारे सामने है। दोस्तों फ्लोटिंग पोस्ट ऑफिस ये भी भारत का एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट है। भारत में एक लाख पचपन हजार पंद्रह डाकघर है, जो दुनिया में सबसे बड़ा डाक का नेटवर्क है। श्रीनगर में एक डल झील आई हुई है जिसके अंदर एक फ्लोटिंग यानी कि तैरता हुआ डाकघर है। 2011 में इसका उद्घाटन किया गया था। ये भी एक इंटरेस्टिंग फैक्ट है। दोस्तों सब लोग जानते हैं कि क्रिकेट भारत में कितना पॉपुलर खेल है। उसी खेल से जुड़ी इंटरेस्टिंग बात मैं आपको बताने वाला हूं कि दुनिया का सबसे ऊंचा क्रिकेट का मैदान भारत में आया हुआ है। 2444 मीटर की ऊंचाई पर हिमाचल प्रदेश के चैल में चैल क्रिकेट ग्राउंड बनाया हुआ है। ये दुनिया का सबसे ऊंचा क्रिकेट ग्राउंड है जिसे दो हज़ार तिरानवे में बनाया गया था। दोस्तों दूसरी भारत के साथ जुड़ी हुई एक इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि दुनिया की सबसे ज़्यादा बारिश भारत के एक इलाके में होती है। मेघालय के पास एक चेरापूंजी विस्तार है जहां 1861 के कैलेंडर वर्ष में सबसे अधिक वर्षा रिकॉर्ड की गई थी।
हाल के समय में भी इन जगह पर काफ़ी ज़्यादा बारिश पड़ती है। विश्व के मुकाबले चेरापूंजी मेघालय में सबसे अधिक वर्षा होती है, तो ये दुनिया के सबसे ज़्यादा बारिश वाले इलाकों में शुमार है। क्रिकेट के अंदर तो हम बहुत कम बार वर्ल्ड कप जीते हैं, दो बार जीते हैं और आगे भी हो सकता है आने वाले वर्ल्ड कप में हम जीते। पर एक चीज़ में इनसे जुड़ी रोचक खेल से जुड़ी बात आपको बता दूं कि भारत में कबड्डी की खोज हुई है और उसी से जुड़ी बात है कि भारतीय राष्ट्रीय कबड्डी टीम ने अब तक सभी वर्ल्ड कप जीते हैं। भारत ने अब तक आयोजित सभी पांच वर्ल्ड कप जीते हैं। इन टूर्नामेंटों में अपराजित रहकर उन्होंने ये खिताब हासिल किए हैं। तो दोस्तों, ऐसा नहीं है कि भारत में उनकी खोज हुई इसलिए तो उसका जीतना स्वाभाविक है। ब्रिटेन के अंदर अंग्रेजों ने क्रिकेट क्रिकेट के खेल की शोध की थी, पर वो क्रिकेट के वर्ल्ड कप को हर बार नहीं जीत पाते हैं। आगे का जो इंटरेस्टिंग फैक्ट है वो महिलाओं को ज़्यादा आकर्षित करेगा, क्योंकि ये है जुड़ा डायमंड से। दोस्तों, भारत में सबसे पहले हीरा उपयोग में आता था। 18वीं सदी से पहले किसी को भी पता नहीं था कि हीरे जैसी कोई चीज़ होती है। भारत में सबसे पहले हीरा उपयोग में आता था, लेकिन 18वीं सेंचुरी के बाद पूरी दुनिया में इसका उपयोग होने लगा। गुंटूर और कृष्णा नदी के आसपास हीरे की खानें हुआ करती थी। उसके बाद जब ब्राज़ील में हीरा मिला, तब उसके बाद से अलग-अलग जगहों पर हीरो की खोज होने लगी और भारत सबसे ज़्यादा निर्यात करता था हीरो की। दोस्तों, अब विज्ञान से जुड़ी एक बात बता दूं कि स्विट्जरलैंड के अंदर हमारे भूतपूर्व राष्ट्रपति एपीजे अब्दुल कलाम एक दिन गए। वहाँ के लोग उनसे इतना प्रभावित हुए कि उस दिन के बाद से उन्होंने 26 मई को विज्ञान दिवस के तौर पर घोषित कर दिया। भारत के मिसाइल मैन एपीजे अब्दुल कलाम स्विट्जरलैंड के दौरे पर 2006 में गए थे और उसके आगमन पर वहां के लोग इतने खुश हो गए कि 26 मई को उन्होंने विज्ञान दिवस घोषित किया और तब से वो उन्हें विज्ञान दिवस के तौर पर हर साल मनाते हैं। आज का हमारा ISRO है वो तो काफ़ी हाईटेक हो गया है, विश्व के साथ ताल से ताल मिलाता है, पर पहला जब उन्होंने रॉकेट उड़ान के लिए ले जा रहे थे तब वो साइकिल पर रख के ले जा रहे थे। तो जरा सोचिए कहाँ से कहाँ हमने छलांग लगाई है तब तक को उड़ाई, क्योंकि वो पथरीला रास्ता था, वहाँ पे कोई इंफ्रास्ट्रक्चर भी नहीं था, तो हमें उस जगह पर जहाँ से हमें रॉकेट छोड़ना था वहाँ ले जाने के लिए साइकिल का इस्तेमाल किया था। दोस्तों, एक और भी इंटरेस्टिंग चीज़ बता दूं कि भारत दुनिया का दूसरा सबसे ज़्यादा अंग्रेजी बोलने वाला पॉपुलेशन है, यानी कि भारत की सबसे अधिक जनसंख्या है विश्व के अंदर जो इंग्लिश बोलती है।
दोस्तों, इंग्लिश से जुड़ी एक और भी बात मैं आपको बता दूँ कि इंग्लिश एक ग्लोबल लैंग्वेज है। विश्व के साथ कनेक्ट करने के लिए इंग्लिश का ज्ञान अति आवश्यक है और जो देश विश्व की भाषा बोलता है और समझता है वो ही आने वाले सालों में महाशक्ति बनेगा। तो भारत और अमेरिका अमेरिका भी आज की तारीख में एक महाशक्ति है तो हो सकता है भारत भी आने वाले समय में एक महाशक्ति बन जाए, क्योंकि चाइना का जो है वो एक डिसएडवांटेज है कि वहाँ के लोग प्रॉपर जो है वो वन से टू परसेंट लोग ही इंग्लिश बोलते हैं। तो विश्व के साथ कनेक्ट होने के लिए हमें विश्व की भाषा बोली जानी चाहिए। भारत के अंदर अभी करीब 12 करोड़ लोग इंग्लिश बोल रहे हैं, पर आने वाले समय में ये संख्या काफ़ी तेज होने वाली है। दोस्तों, दूसरी भी एक बात बता दूँ कि भारत सबसे ज़्यादा शाकाहारी देश है। किसी भी देश से भारत की जनसंख्या सबसे ज़्यादा शाकाहार का उपयोग अपने खाने में करती है। यह धार्मिक कारणों से मान ले या व्यक्तिगत की पसंदगी ही कुछ ऐसी है कि भारत के करीब 20 प्रतिशत से लेकर 40 प्रतिशत लोग शाकाहारी हैं, जो दुनिया में सबसे बड़ा शाकाहारियों का आंकड़ा है। आधुनिक समय के महात्मा गांधी के तौर पर पहचाने जाने वाले ये हॉलीवुड के प्रसिद्ध Oscar award winner Hollywood star Ben Kingsley है। जी हाँ, ये हॉलीवुड के ही स्टार है, पर उनके मूल जो है वो भारतीय संस्कृति से टच हो रहे हैं। उनका जन्म का नाम जो था वो कृष्ण पंडित भांजी है। आपको यकीनन ये शौक लगेगा कि इतने बड़े हॉलीवुड के स्टार जिन्होंने आजकल अपनी आइडेंटिटी बदल दी है, पर वह उसका जन्म का नाम जो है वो बेन किंग्सले नहीं था, पर कृष्ण पंडित भांजी था। आजकल इलेक्शन आने वाले हैं 2019 के इलेक्शन नज़दीक आ गए हैं। इलेक्शन से जुड़ी आपको एक बात बता दूँ कि गिर के जंगलों के अंदर एक मतदाता है। एक अकेले मतदाता के लिए वहाँ पूरा बूथ खोला जाता है। ये भी भारत की एक खास विशेषता है। महंत भरतदास दर्शन दास 2004 से मतदान कर रहे हैं और उनके हक से वो वंचित ना रहे, इसलिए चुनाव आयोग एक अकेले व्यक्ति के लिए भी वहाँ वोटिंग बूथ लगाता है। यही है हमारे भारत देश की महानता। और इससे भी एक दूसरी चीज़ मैं बता दूँ कि लद्दाख जैसे इलाके हैं जहाँ बहुत ही कम पॉपुलेशन है, वहाँ पर भी हमारी हमारी संस्थाएँ जाती है और लोगों को मतदान करवाती है। इससे बड़ा लोकशाही का उदाहरण और क्या हो सकता है। दोस्तों, अब खेल की बात मैं थोड़ी सी कर लूँ। सांप सीढ़ी का नाम तो आपने सुना होगा। सांप सीढ़ी का असली नाम है मोक्ष पाटमू, यानी ये उसका पुरातन नाम है। सांप सीढ़ी भारत में ही सबसे पहले खोजी गई थी और इनके जरिए बच्चों को पाप कर्म और पुण्य कर्म के बारे में समझाया जाता था।
यानी सांप सीढ़ी का आविष्कार भी भारत में हुआ है और इसके साथ भी बहुत लोग मानते हैं कि चेस का आविष्कार भी भारत में ही हुआ है। जब बहुत हजारों साल पहले एक विशाल भारत हुआ करता था, उस भारत के अंदर चेस की शुरुआत हुई। आजकल वो इलाका श्रीलंका में आता है। एक और फैक्ट में भारत से जुड़ा आपको बता दूं कि भारत सबसे प्राचीनतम सभ्यता और फिर भी आज के युग में भी चलने वाली सभ्यता है। आज तक दोस्तों पाँच हजार से ज़्यादा सभ्यताएं आई और चली गई, पर कोई ऐसी सभ्यता नहीं है जो दस पंद्रह हजार सालों से लेकर आज के युग में भी अस्तित्व धारण किए हुए हो। न सिर्फ हमारी सभ्यता धारण किए हुए है, पर प्राचीनतम सभ्यता जिसे आजकल हिंदू धर्म के नाम से जाना जाता है, वो विश्व के तीसरे नंबर का धर्म है। दोस्तों, भारतीय रेल से जुड़ा हुआ एक फैक्ट भी मैं आपको बता दूं कि भारतीय रेल सबसे ज़्यादा रोजगार देने वाली फर्म है। दस लाख से अधिक लोग काम करते हैं, जो इसे दुनिया का सबसे बड़ा रोजगार नियोक्ता बना देता है। भारत के बारे में एक और चीज़ बता दूं कि भारत के अंदर हिंदुइज्म, सिखिज्म, बुद्धिज्म और जैनिज्म जैसे चार महान धर्मों का उत्थान हुआ। दोस्तों, बहुत से देश होते हैं, हर एक देश के पास अपनी अपनी धार्मिक सभ्यताएं होती है, संस्कृति होती है, पर एक ही जगह पर इतने चार बड़े बड़े धर्म होना ये भी एक अच्छी बात है, यानी हमारी पवित्र भूमि है। इसका सम्मान करते हुए आज के वीडियो को हम यहीं ख़त्म करते हैं। दोस्तों, आने वाले वीडियो को देखने के लिए और भी रोचक वीडियो को हम लेकर आएंगे। दूसरे देश के बारे में भी बहुत सी रोचक जानकारी हम लाएंगे, तो उसके लिए हमें सब्सक्राइब करें, बेल बटन दबाएं और अगर ये आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करिएगा। आज की वीडियो के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। Bye bye.